फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं बनाने जा रही हूँ पुलाव। वाइट पुलाव के लिए हम यहाँ पे एक बोल में, बोगने में ऑयल डाल के प्याज को पहले ब्राउन कर लेंगे दोस्तों। पूरा ब्राउन नहीं करना है, हल्का सुनहरा ब्राउन ब्राउन करना है। उस पर थोड़ा सा जीरा डाल देना है हमें यहाँ पे हाफ़ टी स्पून। उसके बाद में यहाँ पे तेज़ पत्ते डाल देनी है। तो इसी दरमियान प्याज जो हमारा हल्का ब्राउन हो चुका है, इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट दो चम्मच ऐड कर लेंगे। दोस्तों, ये वाइट पुलाव बहुत ही टेस्टी होती है सुबह के वक्त में खाए, खाने के लिए। तो अदरक लहसुन डालने के बाद में इसको अच्छी तरह चलाएँगे, भून लेंगे, अदरक लहसुन का स्मेल जो है अच्छी तरह गायब हो जाए। उसके बाद में अपने ज़रूरत के हिसाब से आप इसमें पानी डाल देंगे। आप जितना पानी चावल लेंगे उसका दो डबल पानी दे दीजिएगा। नया चावल हो तो डेढ़ा पानी दीजिएगा, पुराना चावल हो तो डबल पानी दीजिएगा। तो हम यहाँ पे नमक डाल रहे हैं। हम यहाँ पे पुराना वाला चावल हमारे घर पे था, उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे डबल पानी दे रहे हैं, एक का डबल। तो पानी अच्छी तरह खौल रहा है। उसके बाद में हम इस पर अपना चावल को भिगा के रखा था, वो डाल देंगे। धोकर ही भिगा के रख दिया था दोस्तों। अब यहाँ पे चावल अच्छी तरह पकाएँगे। अपना पुलाव बहुत ही आसानी से रेडी हो जाएगा। कम वक्त लगता है पुलाव बनाने में दोस्तों, बहुत ही टेस्टी होती है खाने में ये। तो चावल को अच्छी तरह पकने के लिए छोड़ देंगे। पाँच से दस मिनट के अंदर में अपना पुलाव भी यहाँ पे रेडी हो जाएगा। ये देखिए पुलाव अपना रेडी हो चुका है, इसको दम पे लगा लिए थे। उसके बाद में प्लेट पे सर्व करेंगे दोस्तों। कोई भी सब्ज़ी या करी बनाए हो उसके साथ में खाओ, बहुत ही टेस्टी होती है ये खाने में। हमारे वीडियो को अगर लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे यूट्यूब चैनल samrin kitchen को आप भी चाहिए तो इस तरह अपने घर पे बना के खा सकते हो सुबह के वक्त पे, बहुत ही अच्छी टेस्टी ब्रेकफास्ट। तो यहाँ पे थोड़ा सा करी बनाए हैं सब्जी की, हम यहाँ पे उसे डालकर और इसको दोनों में अच्छी तरह मिक्स करके खाने का मज़ा लेंगे। Thanks for watching, bye bye.